So hello all the aspirants, कैसे हैं आप सभी? मैं आज बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू डिस्कस करने वाला हूँ। बच्चों के मन में बहुत कंफ्यूजन होता है कि सर हम CSIR NET की तैयारी करें या हम SET की तैयारी करें। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट डाउट है जो बच्चे मेरे से लेक्चर के अंदर और लेक्चर के बाहर हमेशा पूछते रहते हैं, सर हम बहुत कंफ्यूज्ड हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको कुछ पॉइंट्स के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप एक कंफर्ट जोन में आ सकें जहां आप इन एग्जाम्स को टारगेट कर सकें। मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे शुरू में ही बता दूं, ये बिल्कुल पॉसिबल है कि आप दोनों एग्जाम्स को साथ में एक ही बार में टारगेट कर सकते हैं। क्यों ऐसा मैं कह रहा हूं? क्योंकि जो इनका सिलेबस होता है वो काफी सिमिलर पैटर्न पे होता है और ये सेम जेनरे वाले एग्जाम्स होते हैं। यही मैं अगर CSIR NET और जैसे यूपीएससी जियो साइंटिस्ट के एग्जाम की बात करूं, ये काफी डिफरेंट जेनरे के एग्जाम्स होते हैं। I hope आप समझ पा रहे होंगे। लेकिन NET और SET एक काफी सिमिलर जेनरे के हमारे एग्जाम्स होते हैं। अब कुछ पॉइंट्स जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और इस पॉइंट्स की मदद से आप एनालाइज करिए कि आप इनकी तरह कंफ्यूज्ड हैं या आप अब क्लियर कट हो पा रहे हैं कि नहीं, हाँ हम सही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है कि सिर्फ अगर हमें सही बातें पता लग जाती हैं तो हमारा माइंडसेट खुद पे खुद पॉजिटिव हो जाता है। तो देखिए कुछ पॉइंट्स जो आपको ध्यान रखने हैं, जैसे सबसे पहला सिलेबस। आपके दिमाग में सिलेबस एक बार क्लियर कट होना चाहिए कि NET का सिलेबस क्या होता है और SET का सिलेबस क्या होता है, ये क्या डिमांड करता है। और इसका जो डिमांड है वो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पता लगेगा कि दोनों के लेवल ऑफ क्वेश्चंस में कितना अंतर आता है। ये आप खुद ही प्रीवियस ईयर देखेंगे तभी आपको बेहतर समझ में आएगा। मैं कितना भी बता दूं यहां से, जब तक आप अपनी आंखों से नहीं देखेंगे तब तक मजा नहीं आएगा। जो दूसरा पॉइंट होगा कि what not to study. NET के लिए जब आप पढ़ रहे हैं तो उसमें से कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो SET के लिए एलिमिनेट किए जा सकते हैं, ये आपको कोई टीचर बहुत ही बेहतरीन तरीके से बता सकता है। अगर कोई अच्छा टीचर है वो तो आपको लेक्चर के दौरान ही बता देगा कि ये SET के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये NET के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, SET वाले से स्किप कर सकते हैं। ये छोटी-छोटी बातें लेक्चर के दौरान आपको बहुत ज्यादा हेल्प कर सकती है। What you can't leave, ऐसे कौन से टॉपिक्स होते हैं जो पर्टिकुलरली SET के लिए आप नहीं छोड़ सकते या फिर पर्टिकुलरली NET के लिए आप नहीं छोड़ सकते, वो कुछ गिने चुने टॉपिक्स ही हैं। अगर आप इन टॉपिक्स पे पकड़ बना सकते हैं, ये थोड़ा सा समझ सकते हैं, इनमें डेफिनेटली कोई टीचर आपकी बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। अगर आप खुद से भी कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर को एनालाइज करिए, मैं कहता हूं कि बहुत आसानी से इस चीज को पता किया जा सकता है, ठीक है। और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। मान लीजिए आपका SET का एग्जाम अब यहां से 20 दिन है, तो अब आपको सिर्फ और सिर्फ SET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही लगाने हैं।
और मान लीजिए और सेट के पैटर्न पे मॉक टेस्ट लगाना है। मान लीजिए आपसे 20 दिन के बाद आपका नेट का पेपर है, तो 20 दिन तक आपको सिर्फ नेट के प्रीवियस ईयर देखने हैं ताकि आप उस पेपर के जोन में आ सके और सिर्फ उसके ही मॉक टेस्ट लगाने हैं। तो इस तरीके से आप कॉमन सिलेबस पढ़ते हुए कैसे दोनों एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं, ये रास्ता मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, आप हमारे IFAS की फैमिली भी ज्वाइन कर सकते हैं, आप CSIR NET के कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं और सेट की कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ ऑर्गेनिक के तौर पर, पढ़ाने के तौर पर मैं ही आपको मिलने वाला हूँ। वहाँ लेक्चर्स के दौरान भी हम बहुत बार डिस्कस करते हैं कि क्या सेट के लिए इंपॉर्टेंट है और क्या नेट के लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो this is very important point. दोनों को साथ में डेफिनेटली निकाला जा सकता है, बस एग्जाम के 20 दिन पहले आपका एकदम से टोन बदल जाना चाहिए। नेट की तरफ तो नेट की तरफ ओरिएंटेड, सेट का एग्जाम तो सेट की तरफ ओरिएंटेड। कंफ्यूजन दिमाग के अंदर नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अगर आप बहुत हेजिटेशन में रहते हैं तो, या फिर आपने जैसे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका अप्रोक्सीमेटली 10 साल, 5 साल, 6 साल ऐसे गैप हो जाता है, क्योंकि वो बहुत साल बाद अब डिसाइड करते हैं कि उन्हें नेट या सेट जैसे एग्जाम देने हैं। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ भी हैं और डेफिनेटली आप इस वीडियो को भी देख रहे हैं। आप ऐसी सिचुएशन में हैं तो आप चाहें तो सेट को प्रेफर कर सकते हैं अगर आपकी स्टेट के अंदर सेट एग्जाम रेगुलरली कंडक्ट होता है तो, वरना आप भी नेट के लिए जा सकते हैं। ठीक है, आई होप सो इस वीडियो से काफी क्लियरिटी आई होगी। और ऐसे बच्चे जो अभी एमएससी में है, आपको दोनों ही करना है, उसके लिए तो आपको मैंने चॉइस दिया ही नहीं है। समझ रहे हैं बात? आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आप कर सकते हैं। मुझे आपके ऊपर कॉन्फिडेंस है, आपको भी अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है। जो बातें मैंने बताई हैं उनका ध्यान रखते हुए प्रिपरेशन को आगे बढ़ाइए और definitely I wish all the best कि आप ये दोनों एग्जाम्स क्वालिफाई कर पाए। Thank you so much everyone, मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में।